रेड़ी, फाइब सेकेंड, स्टार्ट, महोद्य भारतिय राजनिती की पुरानी और ला इलाज बिमारी है दल बदल बिलाम, बिलकुल सड़ी और बद्बूदार नासूर में तबदील हो चुकी घाव की तरह इस्त नासूर का इलाज करने के लिए तमाम पेथियां अजमाई जा चुकी है बिराम, लेकिन सब बिफल रही है बिराम, सेधान्तिक निष्ठा बचानी की सबसे पहली कोशिश 1985 में दल बदल पर कोई बंदिस नहीं थी बिराम, फिर 2003 में एक्यानमेवा संबिधान संसोदन विधैप पास हुआ, लेकिन नतीजा सिफर रहा बिराम, 1980 का दो घटना क्रम कोन भूल सकता है, जब हरियाना की पूरी भजनलाल सरकार का ही कॉंग्रेस में बिल्य हो गया था, बिराम, जैस बैस से विचार धारा की राजनिती देश में कब तिरोहित होनी शुरू हुई, इसका एकदम स्टिक अंदाजा लगाना तो राजनितिक बिज्ञानिकों के लिए बहत मुश्किल है, लेकिन आयाराम, गयाराम का जुमला पहली बार मार्केट में आया, 1967 में बाया हरियाना बिराम, असल में इसी साल हरियाना की हासनपुर बिधान सबा सीट में गयालाल नाम के नेता बिधायक चुने गए थे, निर्दलिय बिराम, चुनाव नतीजे आने के बाद गयालाल कॉंग्रेस में शामिल हो गए बिराम, चंद घंटों में ही गयालाल का मन बदल गया और भी संयुक्त मोर्चा में बापस चले गए बिराम, लेकिन नो घंटे के बीतर ही उनका मन फिर बदला और वो बापस कॉंग्रेस में चले गए बिराम, यानी गयालाल एक ही दिन में तीन बार पाल्टी बदल चुके थे गटना के बाद मुख्यमंत्री बने राव बिरेंदर सिंग ने उसी वक्त प्रेस कॉंफ्रेस में पहली बार कहा था कि गया राम अब आया राम है बिराम पेराचेंड, दुसित विचारों से बातावर्ण की सारी सुन्दरता नश्ट हो गई है, अब मनुश्य जीवन का कुछ मुल्य नहीं रहा है, क्योंकि कूब विचारों के फेर में इतनी अधिक आशान्ती उत्पन कर ली है कि उसमें थोड़े से सद विचारवान व्यक्तियों को भी चैन से रहने का अफसर नहीं मिलता बिराम, इस संसार की सुखद रचना और इसके सोंद्रय को जागरत करना चाते हो तो व्यक्तिक तथा समाजिक जीवन में सद विचारों की परतिष्ठा ही पड़ेगी, इसके लिए केवल कुछ व्यक्तियों को नहीं वरण बुराईयों को तुड़ना में कुछ अधिक प्रभावशाली सामुहिक प्रियास करने पड़ेंगे, तबी सब के हित सुरक्षित रह सकेंगे बिराम,